Hello everyone, welcome to learning science. आज हम जो है free electron gas in one dimensional box का जो रिमेनिंग पार्ट है उसको करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एनर्जी तक किया था। एनर्जी जो है वो h cross square divided by two m n pi divided by L का होल स्क्वायर के बराबर होता है और इससे हमें पता चलता है कि जो एनर्जी है वो एन पर डिपेंड है। तो उसी इक्वेशन को हम लिखेंगे और उसके बाद देखते हैं क्या होता है। तो ये जो है हमारा एनर्जी का वैल्यू था और यहाँ पर एन को हम Quantum number कहेंगे, ठीक है। इस इक्वेशन से हमें पता चला कि जो एनर्जी है वो quantised है और एन को हम कहेंगे Quantum number. जब हम एन के जगह पर वन पुट करेंगे तब हमें लोएस्ट एनर्जी स्टेट मिलेगा। ज़ीरो पुट करेंगे तो ज़ीरो आएगा, ठीक है, जो कि लोएस्ट नहीं है। सबसे जो नीचे एनर्जी स्टेट है वो हमें एन के जगह पर वन पुट करके मिलता है, तो एन के जगह पर वन पुट करते हैं। ई सबस्क्रिप्ट वन जो है वो बराबर होगा h cross square divided by two m, n के जगह पर पुट करना है one pi divided by L का होल स्क्वायर, जो कि हमारा बराबर होगा h cross square pi square, one का स्क्वायर वन ही होता है, ठीक है, वन से इंटू करेंगे तो वो गायब हो जाएगा, टू एम एल स्क्वायर हमें मिलेगा। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ई वन जो है वो h cross square pi square divided by two m L square के बराबर है, तो ई एन जो है वो हमारा कितना होगा, n square into E one के बराबर होगा, ठीक है। ये जो टर्म है विदाउट एन स्क्वायर वो ई वन के बराबर होता है, तो उसकी जगह पर हम ई वन पुट कर सकते हैं। तो ई एन जो है वो हमारा बराबर होगा एन स्क्वायर ई वन के। फिर हम उसके बाद निकालेंगे spacing between the energy levels. ये जो एनर्जी लेवल है ना, E one, E two, E three, so on up to E N, उसके बीच में जो डिस्टेंस है, स्पेसिंग है, उसको हम निकालेंगे। तो E N plus one minus E N हम लिखेंगे, ठीक है। ये दो एनर्जी लेवल है सक्सेसिव, उसके बीच में डिस्टेंस कितना होगा, ई एन प्लस वन के जगह पर हम लिखेंगे एन प्लस वन का square E one into E one, ठीक है। यहाँ पर एन के जगह पर एन प्लस वन है और ई एन के जगह पर हम लिखेंगे एन स्क्वायर ई वन और बीच में माइनस आएगा क्योंकि माइनस है ना यहाँ पर। फिर हम ई वन को कॉमन बाहर निकालते हैं, दोनों में प्रेजेंट है, ब्रैकेट, ब्रैकेट के अंदर बचेगा एन प्लस वन का whole square minus n square, तो उसको हम लिखेंगे एन प्लस वन का होल स्क्वायर का वैल्यू हम लिखेंगे जो कि n square plus one square plus two n one के बराबर आएगा। टू एन इंटू वन जो है वो टू एन ही होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई किया है, ठीक है। फिर उसके बाद हम माइनस एन स्क्वायर लिखेंगे, यहाँ पर प्लस एन स्क्वायर और माइनस एन स्क्वायर जो है वो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा यहाँ पर ई वन और ब्रैकेट के अंदर आएगा टू एन प्लस वन। तो ये है स्पेसिंग, ठीक है। नाउ हम ड्रॉ करेंगे डायग्राम। वाई एक्सिस पर हमारा एनर्जी है, एक्स एक्सिस पर हमारा n है, हम सपोज करते हैं, तो n का वैल्यू 0 1 2 सो ऑन आएगा 3 4, ठीक है। और e का वैल्यू हमें पता है, E1 जो है वो n स्क्वायर E1 के बराबर होगा, 1 स्क्वायर E1 जो कि E1 ही है, ठीक है। ये n is equal to 1 पर E1 हमें मिलेगा। ये हमने क्या किया है, x एक्सिस पर n को 1 कंसिडर किया है। नाउ अगर हमारा x एक्सिस पर n 2 है तो क्या होगा, E2 जो है वो 2 स्क्वायर E1 के बराबर होगा, 2 2 ज़ा 4 होता है तो 4 E1 होगा। और उसी तरीके से ई सबस्क्रिप्ट 3 जो है वो हमारा बराबर होता है 3 का स्क्वायर E1 के, 3 3 ज़ा 9 होता है तो हमें मिलेगा 9 E1। और E4 हमारा बराबर होता है 4 स्क्वायर E1 के, 4 4 ज़ा 16 होता है तो हमें मिलेगा 16 E1 and so on, ठीक है। स्पेसिंग आप निकाल सकते हो इस वाले फॉर्मूले को यूज़ करके। यहाँ पर n हमारा क्या था, लोअर वाला एनर्जी लेवल था ना, तो उसको हमें कंसिडर करना है, ठीक है। अगर हम E2 माइनस E1 निकाल रहे हैं तो हमें n के जगह पर 1 लिखना है, लोअर वाला एनर्जी। अब एनर्जी सेकेंड जो है वो 4 E1 के बराबर होता है, तो यहाँ पर हमें मिलेगा ऊपर गैप निकालने के लिए हम लोअर एनर्जी को यूज़ करेंगे, मैंने आपको बता दिया। तो ये है हमारा n is equal to 2 का एनर्जी लेवल। फिर n is equal to 3 का एनर्जी लेवल जो है वो 9 टाइम्स E1 के बराबर होंगे, तो 9 टाइम्स E1 यहाँ पर n is equal to 3 and so on. तो ऐसे हमें एनर्जी लेवल मिलता है। ओके, यहाँ पर n को हमने कांस्टेंट माना है 1 2 3, तो फिगर में ये प्रॉब्लम है, नीचे आप n नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। अगर आप n लिख रहे हो तो ई एन जो है वो प्रोपोर्शनल होगा n स्क्वायर से, ऐसे हमें रिलेशन मिलेगा। ई एन और n जो है वो प्रोपोर्शनल है ना, तो ऐसे रिलेशन हमें मिलेगा जब हम दूसरे वे में फिगर को ड्रॉ करेंगे। बुक में दोनों को एक साथ ड्रॉ करके दिखाया है। हमने पहले किया था कि जो साई एक्स है वो ए साइन के एक्स के बराबर होता है और साई एन जो है वो A sine n pi upon L x के बराबर होता है। ये हमने पहले वाले वीडियो में किया है पार्ट फर्स्ट में। तो साई एन हमारा कितना था, साई एन हमारा बराबर है A sine n pi x divided by L के। ए का वैल्यू हम निकालेंगे। ए का वैल्यू निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें जो है नॉर्मलाइजिंग कंडीशन जो है अप्लाई करना होगा। नॉर्मलाइजिंग कंडीशन क्या कहता है, नॉर्मलाइजिंग कंडीशन कहता है कि जो इंटीग्रेशन है 0 से लेकर एल तक हमारा पार्टिकल बॉक्स के अंदर है, ठीक है। साई एन स्टार और साई जो है वो बराबर होगा 1 के, जहां पर साई एन स्टार जो है वो साई एन का कॉन्जुगेट है। साई एन और साई एन स्टार क्या है, प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग particles, वो 1 के बराबर होगा। कॉन्जुगेट मीन्स अगर एक आयोटा में है तो दूसरा नेगेटिव ऑफ आयोटा में हमें मिलेगा। अब यहाँ पर कोई आयोटा है ही नहीं तो दोनों का वैल्यू सेम होगा, ठीक है। ये आपको श्रोडिंजर वेव इक्वेशन वाले टॉपिक में मिलेगा ये सारी रिलेशन।
तो यहाँ पर हम साई एन स्टार के जगह पर a sine n pi x upon L put करेंगे और साई एन के जगह पर a sine n pi x upon L put करेंगे और वो जो है हमारा वन के बराबर होगा। ए इंटू ए जो है वो ए स्क्वायर होता है, साइन इंटू साइन जो है वो साइन स्क्वायर होता है और उसके साथ हमें एंगल को लिखना है और वो जो है हमारा वन के बराबर होगा। ना हम क्या करेंगे, हम जो है ए स्क्वायर को इंटीग्रेशन के बाहर निकालेंगे क्योंकि उसको हमें इंटीग्रेट नहीं करना है, ठीक है। और साइन स्क्वायर थीटा जो है वो बराबर होता है one minus cos two theta divided by two के, होल डिवाइडेड बाय टू के, ठीक है। ये ऊपर वाला रिलेशन हमने यूज़ किया है, इसका साइड चेंज किया और डिवाइडेड बाय टू किया तो साइन स्क्वायर एक्स हमें मिल गया, ठीक है। तो वो हमने किया है, साइन के जगह पर ये वाला फार्मूला अप्लाई किया है, ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूला, बाकी सारी चीज़ें सेम है। फिर हम क्या करेंगे, इस dx को वन के साथ अलग से इंटू करेंगे और इंटीग्रेट करेंगे, बीच में आएगा माइनस, ये जो कोस वाला टर्म है उसको dx के साथ अलग से इंटू करेंगे और इंटीग्रेट करेंगे। ऐसा हम कर सकते हैं, बीच में प्लस माइनस हो तो अलग से इंटीग्रेट कर सकते हैं। यहाँ पर डिवाइड बाय टू भी आता है फार्मूला में, तो उसको मैं बाहर लिख देती हूँ, ठीक है। ये साइन के फार्मूले में आता है one minus cos two theta divided by two आएगा, होल डिवाइडेड बाय टू। फिर a square divided by two हम लिखेंगे, इंटीग्रेशन हमें करना है एक्स का, डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रेशन कैंसिल हो जाएगा, बचेगा एक्स। फाइनल वैल्यू और इनिशियल वैल्यू को पुट करेंगे एक्स के जगह पर तो एल माइनस जीरो आएगा, है ना। इंटीग्रेट करने पर आंसर आएगा x। फिर हम x के जगह पर ऊपर वाला वैल्यू पुट करेंगे L माइनस नीचे वाला वैल्यू पुट करेंगे ज़ीरो, तो आएगा ये वाला वैल्यू। फिर हमें जो कोस एक्स वाला टर्म है, बाकी ये सारे हम कांस्टेंट मानेंगे, एल भी लेंथ है हमारे बॉक्स का जो कि चेंज नहीं होगा, ठीक है, तो वो भी कांस्टेंट है। तो कोस को हम कोस टू ये जो टर्म है उसको हम क्या करेंगे, with respect to x integrate करेंगे। तो करते हैं इंटीग्रेट, फिर उसके बाद हम वैल्यूज को पुट करेंगे। कोस का इंटीग्रेशन होता है साइन, उसके एंगल को हमें लिखना है, फिर उसके बाद उसके एंगल को इंटीग्रेट करना है, ठीक है। उसके एंगल को हम कैसे करते हैं इंटीग्रेट, डिफरेंशिएट करके नीचे लिख देते हैं, ठीक है। तो इस टर्म का differentiation with respect to x जो है वो वन होगा और कांस्टेंट बाहर आ जाएगा। ये तीनों टर्म कांस्टेंट है तो उसको हम डिवाइड में लिखेंगे। फिर हमें इनिशियल और फाइनल वैल्यू को भी लिखना है। यहाँ पर एल माइनस ज़ीरो बचेगा और यहाँ पर हम क्या करेंगे, एल पुट करेंगे सबसे पहले एक्स के जगह पर, फिर हम माइनस ज़ीरो पुट करेंगे। तो यहाँ पर एक्स के जगह पर एल पुट किया, ये डिवाइड में है तो उसको भी हमें लिखना है। तो ये आया हमें, ठीक है, ज़ीरो पुट करेंगे तो साइन ऑफ ज़ीरो आएगा, साइन ऑफ ज़ीरो ज़ीरो आता है तो उसको मैंने नहीं लिखा है यहाँ पर। L और L जो है वो कैंसिल हो जाएगा, साइन ऑफ टू पाई एन आएगा, तो यहाँ पर L बचता है माइनस, ये जो टर्म है उसको हम सॉल्व करेंगे। जो टर्म डिवाइड में है वो तो एक कांस्टेंट है, साइन ऑफ टू पाई एन कितना आता है वो आपको पता होना चाहिए। ये जो है ना L और L कैंसिल हो गया है, ठीक है, x की जगह पर L पुट किया तो sine of two pi n उसको हम sine of two n pi करके लिख सकते हैं, और हमें पता है कि जो साइन ऑफ एन पाई है वो ज़ीरो होता है, ठीक है, जैसे कि n की जगह पर ज़ीरो पुट करेंगे तो साइन ज़ीरो आएगा जो कि ज़ीरो होता है, ठीक है, और उसी तरीके से कोई भी टर्म हो वो ज़ीरो होगा। आगे टू है यानी कि ये इवन नंबर है, इवन हो या ओट हो doesn't matter, sine of n pi हो या टू एन पाई हो वो हमेशा ज़ीरो आता है, तो ये जो टर्म है वो ज़ीरो होगा। ओके, L को हम लिखेंगे, ये जो टर्म है वो ज़ीरो है, and zero divided by anything, किसी नंबर से उसको डिवाइड कर लो, वन सपोज या two pi upon L, zero ही आएगा, तो यहाँ पर हमें ज़ीरो मिलेगा और वो जो है हमारे वन के बराबर होगा। तो a square L upon two हमें मिला क्योंकि L माइनस ज़ीरो L ही होता है, ठीक है। तो ए स्क्वायर जो है वो हमारा बराबर होगा, इसको इंटू करेंगे टू डिवाइडेड बाय एल के, ए जो है वो हमारा बराबर होगा under root of two divided by L के। फिर उसके बाद यहाँ पर वेव भी ड्रॉ किया है अलग अलग एन के वैल्यू के लिए, अब उसको प्रूफ करके नहीं दिखाया है, ठीक है, तो हम भी प्रूफ नहीं करेंगे, बट मैं आपको बता दूंगी कि यहाँ पर वेव लेंथ का वैल्यू कितना होगा और वेव्स हमें कैसे नजर आएगा। तो ये अलग एनर्जी लेवल है, ये है ई वन, ये ई टू, ये ई थ्री और ये ई फोर हमारा है ना। ये हमारा बॉक्स था, ओके, तो यहाँ पर बॉक्स का लेंथ ज़ीरो से लेकर L तक था, उसको हम लिखेंगे x is equal to zero, x is equal to L। Now सबसे पहले अगर हमारा लैम्डा टू एल के बराबर है, दूसरा कंडीशन होगा हमारा lambda two L upon two के बराबर होगा, तीसरा कंडीशन होगा हमारा लैम्डा टू एल अपॉन थ्री के बराबर होगा और चौथा condition lambda two L upon four के बराबर होगा। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, एल अपॉन टू आएगा, टू और टू कैंसिल, यहाँ पर L आएगा। सबसे पहले तो हमारा लैम्डा जो है इस लेंथ L के बराबर है, यानी कि एक पूरा वेव, ठीक है, इसके अंदर आ जाएगा। इसी को तो हम वेवलेंथ लैम्डा कहते हैं ना, तो वो जो है इसके अंदर आ जाएगा। अब ये ट्वाइस एल है तो इसका सिर्फ क्रेस्ट ही आएगा, बाकी जो ट्रा है वो दूसरे L में आएगा, ठीक है। तो टू एल हो गया लैम्डा यहाँ पर। अब यहाँ पर lambda two L upon three दिया है तो इसमें हमें क्या मिलेगा, हमें जो है एक क्रेस्ट, यहाँ पर सिर्फ एक ही क्रेस्ट था ना, एक ट्रा एट हो गया, यहाँ पर एक और क्रेस्ट एट होगा और ऊपर एक और ट्रा, ठीक है, ऐसे आप याद रख सकते हो। तो यहाँ पर हमें जो है दो क्रेस्ट और एक ट्रा मिलेगा lambda is equal to two L upon three पर, दो पीक्स और एक क्या कहते हैं वेली मिलेगा। और चौथे में हमें दो क्रेस्ट मिल गया, दो ट्रस भी मिलेगा, दो पीक्स और दो वेली, वो होगा lambda is equal to L upon two, यहाँ पर है ना एल अपॉन टू। तो यहाँ पर स्टैंडिंग वेव्स में आप ये टॉपिक पढ़ सकते हो कि लैम्डा जो है वो एल टू एल कैसे आया बोलकर, ठीक है। नाउ हम बुक्स से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले एनर्जी जो है हमारा इतना है, हमें इन दोनों इक्वेशन से पता चलता है कि जो wave function है वो इंटीग्रल वैल्यूज़ के लिए n के लिए एग्जिस्ट करता है, ठीक है। यहाँ पर n है ना, तो wave function जो है वो n के लिए एग्जिस्ट करेगा और जो उससे रिलेटेड एनर्जी लेवल है, करस्पॉन्डिंग एनर्जी लेवल है, वो quantised होगा, यानी कि नंबर्स के फॉर्म में होगा, कंटिन्यूअस नहीं होगा, ठीक है, बीच में गैप होगा। नंबर n को हम quantum number कहते हैं और लोएस्ट एनर्जी हम n के जगह पर वन पुट करेंगे तब हमें मिलता है। n के जगह पर वन पुट किया है ऊपर वाले इक्वेशन में तो हमें E1 मिला, ठीक है। इसी से हम En निकाल सकते हैं जो कि n स्क्वायर E1 के बराबर होगा और फिर E1 इतना है ना, एन स्क्वायर बचता है। फिर उसके बाद हम स्पेसिंग निकालेंगे एनर्जी लेवल्स के बीच में, तो उसको हम कैसे निकालेंगे, E N plus one minus E N करेंगे, ठीक है। तो उसके बीच में हमें गैप मिल जाएगा। ई एन प्लस वन जो है वो एन प्लस वन का स्क्वायर ई वन होगा और ई एन जो है वो एन स्क्वायर माइनस वन होगा। ए प्लस बी का होल स्क्वायर अप्लाई करने के बाद माइनस करना है तो हमें मिलेगा two N plus one E one. Energy level diagram यहाँ पर दिया है, यहाँ पर दोनों का मिक्सचर दिया है, ठीक है। एक ही आप बना सकते हो या ऐसे लाइन लाइन वाला, हॉरिजॉन्टल लाइन वाला Energy level diagram, या आप ये जो ग्राफ दिया है उसको भी बना सकते हो। जो स्पेसिंग है लेवल्स के बीच में वो लेंथ एल पर बॉक्स के डिपेंड होता है और एन पर भी डिपेंड होता है, यहाँ पर आप देख सकते हो, जिसको हम कहते हैं quantum number. और जो स्पेसिंग है एनर्जी लेवल का वो तभी इम्पोर्टेंट होता है जब एल जो है वो atomic dimension के ऑर्डर का हो, एटम के जो साइज है ना उस साइज में हो लेंथ। ना हम साई एन लेंगे और उसमें ए कांस्टेंट का वैल्यू निकालेंगे। उसके लिए हमें नॉर्मलाइजिंग कंडीशन का यूज़ करना होता है और इस कंडीशन को हम नॉर्मलाइजिंग कंडीशन कहते हैं, ठीक है। श्रोडिंगर वेव इक्वेशन में आपको मिल जाएगा ये टॉपिक। अब psi star into psi N इतना होता है, साइन स्क्वायर के जगह पर वन माइनस कोस वाला फॉर्मूला हम अप्लाई करेंगे, अलग से इंटीग्रेट करेंगे। ये जो टर्म है वो ज़ीरो आता है और इसका टर्म आता है L, ठीक है। इसको इंटीग्रेट करने के बाद हमें मिलता है L। तो हमें जो है इससे ए स्क्वायर का वैल्यू मिल गया two upon L side change करने पर, और ए जो है वो under root of two upon L के बराबर होगा। उसको हम पुट करेंगे इस वाले इक्वेशन में ए के जगह पर, तो साई एन हमारा इतना आता है। और जब एन हमारा वन टू थ्री फोर होता है तब wave function जो हमें मिलता है वो फिगर में यहाँ पर दिखाया है, फिगर 5.3 में एन के जगह पर वन टू थ्री फोर पुट करने पर जो हमें वैल्यू मिलेगा। स्टैंडिंग वेव्स में आपको पता चल जाएगा, ठीक है, उसको हम प्रूफ नहीं करेंगे, ये हमें स्टैंडिंग वेव देगा क्योंकि ये बॉक्स के अंदर है। तो लैम्डा एन जो है वो टू एल अपॉन एन के बराबर होता है, जहाँ पर एन जो है वो नंबर ऑफ नॉट्स है हमारा। यहाँ पर हमें कितने नोट्स मिलेंगे, एक नॉट, यहाँ पर दो नॉट, यहाँ पर तीन नॉट और यहाँ पर चार नॉट। अब आप कहोगे कि यहाँ पर तो जीरो नॉट है, यहाँ पर वन है, यहाँ पर सिर्फ दो है और यहाँ पर तीन है, तो आपका मेजर करने का तरीका थोड़ा अलग है, ठीक है। यहाँ पर लैम्डा वन टू एल के बराबर है, यहाँ पर लैम्डा टू एल के बराबर है, lambda three two L upon three के और lambda four one upon two L के बराबर है। इस हिस्से को अगर हम इधर लेंगे तो नोट हमें नहीं दिखेगा, लेकिन यहाँ पर एक नोट है और उसी तरीके से इसको यहाँ पर लिया है दूसरे वाले फिगर में, इसलिए हमें नोट नहीं दिखा है। ओके, और वेवलेंथ मैंने आपको कहा था एक क्रेस्ट और एक ट्रा जब आता है तो वेवलेंथ होता है वो हमारा लैम्डा के बराबर होता है। तो यही है आज का हमारा टॉपिक, जिसमें हमने देखा कि Energy levels क्या होता है, wave function का जो ए है कांस्टेंट उसका वैल्यू निकाला, और हमने अलग अलग वेव फॉर्म्स भी देखा वेव्स को, ठीक है। Thanks for watching.